नमस्कार, आप देख रहे हैं Live Cities और मैं हूँ आपके साथ रुचिका राज। पुलिस प्रशासन और सरकार अब कोरोना को लेकर के सतर्क हो चुकी है। जी हाँ, बता दें आपको कि अब कोरोना के केसेस जिस प्रकार से बढ़ रहे हैं उसको देखते हुए अब सरकार की तरफ से ये सख्त आदेश जारी कर दिए गए हैं कि अगर आप बिना मास्क के घर से बाहर निकलते हैं तो आप पर जुर्माना लगेगा और कार्रवाई भी की जाएँगी। जी हाँ, अगर आप वाहन से बिना मास्क के बाहर निकलते हैं या फिर आप दुकान में भी बिना मास्क के अगर प्रवेश करते हैं तो अब सरकार की तरफ से सख्त कार्रवाई की जाएँगी। दुकानदारों की अगर बात कर ले हम तो दुकानदारों पर भी ये सख्त नियम लाए गए हैं कि आपको मास्क पहन के रहना है और कोई ग्राहक अगर बिना मास्क के आता है तो आपको वहीं पे उसे रोक देना है। अगर ऐसा नहीं करते हैं तो आपकी दुकान को सील कर दिया जाएगा। बता दें आपको कि सोमवार से शहर के मुख्य चौक चौराहे, सड़क, सब्जी मंडी, बस स्टैंड, रेलवे स्टेशन आदि पर जाँच की जाएँगी। इसके लिए प्रशासन ने 10 टीमों की गठन की है। शनिवार को डीएम डॉक्टर चंद्रशेखर सिंह ने कोरोना के बढ़ते संक्रमण को देखते हुए आदेश जारी किया है। डीएम ने अधिकारियों से कहा है कि सख्ती से अनुपालन कराएँ ताकि लापरवाही कहीं लोगों की सेहत पर भारी न पड़ जाए। मास्क चेकिंग के लिए गठित 10 में से 3 टीम बस, टेंपो आदि वाहनों पर मास्क की जाँच करेंगी। दो टीम दुकानों पर मास्क चेकिंग अभियान चलाएँगी। या दुकानदारों की जिम्मेदारी होगी कि बगैर मास्क के ग्राहकों को प्रवेश नहीं करने दें। इसके अतिरिक्त पाँच मोबाइल वाहन द्वारा सब्जी मंडी तथा भीड़ वाले क्षेत्रों में मास्क चेकिंग कर दंडात्मक कार्रवाई के तहत जुर्माना भी वसूला जाएगा। जब्त वाहनों को गांधी मैदान में रखा जाएगा तथा उसे जुर्माना के साथ इस शर्त पर छोड़ा जाएगा कि फिर वा, वाहन चालक या मालिक बगैर मास्क के वाहन नहीं चलाएँगे। पटना के सरकारी व निजी अस्पतालों में भी बिना मास्क के प्रवेश पर पूरी तरीके से रोक लगा दी गई है। PMCH, IGIMS, New Gardiner Road, LNJP हड्डी अस्पताल में भी पहले मरीजों को व उनके परिजनों को मास्क लगाना होगा, अन्यथा उन्हें सुरक्षा कर्मियों के द्वारा रोक दिया जाएगा। तो इस तरीके से अब हॉस्पिटल हो, दुकान हो या फिर सब्जी मंडी हो, कहीं भी अगर आप जाते हैं तो मास्क लगाना आपके लिए अनिवार्य है। अगर आप मास्क नहीं लगाते हैं तो आप पे कार्रवाई होगी और साथ-साथ आपको जुर्माना भी भरना पड़ेगा। अगर आप रोड पे भी निकलते हैं तो आपके चेहरे पे मास्क होना चाहिए, अगर नहीं लगाते हैं तो पचास रुपये का जुर्माना आपको भरना होगा। साथ साथ अगर हम बात कर लें दुकानों की, तो दुकानों के बारे में भी हमने आपको बताया है कि सख्त आदेश आए हैं कि अगर आप मास्क नहीं लगाते हैं या ग्राहक मास्क नहीं लगाते हैं, ऐसा अगर पाया गया तो दुकान को उसी वक्त के बंद कर दिया जाएगा, सील कर दिया जाएगा। तो इस तरीके से अब आम लोगों पर एक बार फिर से सरकार सख्ती बरत रही है। आम लोगों को ये सख्त आदेश भी दे दी है कि अगर आप मास्क नहीं लगाते हैं तो आप पर कार्रवाई की जाएगी। इसलिए आम लोगों की भी ये जिम्मेदारी है कि कोरोना को बढ़ने से रोकें। कोरोना के केसेस हर दिन सौ से पार आ रहे हैं और इसको रोकने के लिए हमें सतर्कता बरतनी होगी, हमें मास्क का इस्तेमाल करना होगा, सैनिटाइज़र का इस्तेमाल करना होगा, ताकि आने वाले समय में हम कोरोना पर काबू पा सकें और हम फिर फिर से वैसी सिचुएशन, वैसी स्थिति ना देखने को मिले जो एक साल पहले हमें देखने को मिली थी। नए साल में नई तरीके से शुरुआत की जाएगी। ओमिक्रॉन के केसेस आ रहे हैं, लेकिन अगर आप सख्ती बरतते हैं तो अभी कोरोना नहीं बढ़ेगा। और भी ऐसी ही खबरों के लिए Live Cities के साथ बने रहिए। अगर आपने हमारे चैनल Live Cities को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे जल्द सब्सक्राइब कर लें। आप अगर हमें Facebook पेज पर देख रहे हैं तो पेज को लाइक करें और हमें Twitter हैंडल पर भी फॉलो कर सकते हैं। धन्यवाद।